नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका tims academy में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Saiyad Vansh और Lodi Vansh से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज के बारे में। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करना। दोस्तों हमने बैंकिंग, एस एस सी और स्टेट गवर्नमेंट जॉब्स के ऑफलाइन बैचेस भी स्टार्ट कर दिए हैं। अगर आप एडमिशन लेना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको हमारी कॉन्टैक्ट डिटेल मिल जाएगी, वहां से आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन है, Saiyad Vansh का संस्थापक कौन था? इसका आंसर है खिर्ज खां। तो Saiyad Vansh का संस्थापक कौन था? खिर्ज खां था। खिर्ज खां तैमूर लंग का सेनापति था और जब तैमूर लंग भारत से लौट रहा था तब उसने खिर्ज खां को मुल्तान, लाहौर और दीपालपुर का शासक नियुक्त किया था। और खिर्ज खां नियमित रूप से तैमूर लंग के बेटे शाहरुख को कर भेजता रहता था। तो Saiyad Vansh का संस्थापक कौन था? खिर्ज खां था। खिर्ज खां तैमूर लंग का सेनापति था और जब तैमूर लंग भारत से लौट रहा था तो उसने उसे मुल्तान, लाहौर और दीपालपुर का शासक नियुक्त किया था। और खिर्ज खां तैमूर लंग के बेटे शाहरुख को नियमित रूप से कर भेजता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Saiyad Vansh ने कुल कितने वर्ष शासन किया था? इसका आंसर है सैंतीस वर्ष। तो Saiyad Vansh ने कुल सैंतीस वर्ष दिल्ली पे शासन किया था। Saiyad Vansh दिल्ली पे शासन करने वाला चौथा वंश था और Saiyad Vansh ने कुल सैंतीस वर्ष दिल्ली पे शासन किया था। उन्होंने चौदह सौ चौदह ईस्वी से लेकर चौदह सौ इक्यावन ईस्वी तक लगभग सैंतीस वर्ष तक दिल्ली पे शासन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खिर्ज खान की मृत्यु किस वर्ष हुई थी? इसका आंसर है चौदह सौ इक्कीस ईस्वी में। तो खिर्ज खान की मृत्यु बीस मई चौदह सौ इक्कीस ईस्वी में हुई थी। खिर्ज खान की मृत्यु के बाद उसका पुत्र मुबारक शाह सिंहासन पर बैठा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुबारक शाह ने किस नगर का निर्माण करवाया था? इसका आंसर है मुबारकाबाद। तो मुबारक शाह ने किस नगर का निर्माण करवाया था? मुबारकाबाद का निर्माण करवाया था। मुबारक शाह ने यमुना नदी के किनारे पे चौदह सौ चौंतीस ईस्वी में मुबारकाबाद नगर की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Saiyad Vansh का अंतिम शासक कौन था? इसका आंसर है अलाउद्दीन आलम शाह। तो अलाउद्दीन आलम शाह Saiyad Vansh का अंतिम शासक था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Saiyad Vansh में कुल कितने शासकों ने शासन किया था? इसका आंसर है चार। तो Saiyad Vansh में कुल कितने शासकों ने शासन किया था? चार शासकों ने शासन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोधी वंश का संस्थापक कौन था? इसका आंसर है बहलोल लोधी। तो लोधी वंश का संस्थापक कौन था? बहलोल लोधी था। लोधी वंश का संस्थापक बहलोल लोधी था। वह उन्नीस अप्रैल चौदह सौ तिरपन ईस्वी में दिल्ली की गद्दी पे बैठा था। दिल्ली पर प्रथम अफगान शासन की स्थापना भी बहलोल लोधी ने ही की थी। तो लोधी वंश का संस्थापक बहलोल लोधी था। उन्नीस अप्रैल चौदह सौ तिरपन ईस्वी को दिल्ली की गद्दी पर बैठा था और यह प्रथम अफगान शासक भी बहलोल लोधी ही था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहलोल लोधी की मृत्यु के बाद दिल्ली की गद्दी पर कौन बैठा था?
इसका आंसर है निजाम खां। तो निजाम खां बहलोल लोदी की मृत्यु के बाद दिल्ली की गद्दी पर बैठा था। सिकंदर लोदी बहलोल लोदी का पुत्र एवं उत्तराधिकारी था। इसका जो मूल नाम वो निजाम खां था। तो बहलोल लोदी की मृत्यु के बाद कौन बैठा था? सिकंदर लोदी बैठा था और इसका मूल नाम क्या था? निजाम खां था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिकंदर लोदी ने आगरा नगर की स्थापना किस वर्ष करवाई थी? इसका आंसर है पंद्रह सौ चार ईस्वी में। तो सिकंदर लोदी ने आगरा नगर की स्थापना कब करवाई थी? पंद्रह सौ चार ईस्वी में करवाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने गुलरुखी उपनाम से अपनी कविताओं की रचना की थी? इसका आंसर है सिकंदर लोदी ने। तो सिकंदर लोदी ने गुलरुखी उपनाम से अपनी कविताओं की रचना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिकंदर लोदी की मृत्यु कब हुई थी? इसका आंसर है पंद्रह सौ सत्रह ईस्वी में। तो पंद्रह सौ सत्रह ईस्वी में सिकंदर लोदी की मृत्यु हुई थी। इक्कीस नवंबर पंद्रह सौ सत्रह ईस्वी में गले की बीमारी के कारण सिकंदर लोदी की मृत्यु हुई थी। तो कब हुई थी सिकंदर लोदी की मृत्यु? इक्कीस नवंबर पंद्रह सौ सत्रह ईस्वी को गले की बीमारी के कारण सिकंदर लोदी की मृत्यु हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोदी वंश के शासकों ने भारत पर कितने वर्ष शासन किया था? इसका आंसर है पचहत्तर वर्ष तक। तो लोदी वंश के शासकों ने भारत पर पचहत्तर वर्ष तक शासन किया था। लोदी वंश के शासकों ने चौदह सौ इक्यावन ईस्वी से पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी तक भारत में लगभग पचहत्तर वर्ष तक शासन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिकंदर लोदी ने निम्न में से किस नगर को अपनी स्थायी राजधानी बनाया था? इसका आंसर है आगरा को। तो सिकंदर लोदी ने किस नगर को अपनी स्थायी राजधानी बनाया था? आगरा को। सिकंदर लोदी ने आगरा शहर की स्थापना पंद्रह सौ चार ईस्वी में की थी और उन्होंने पंद्रह सौ छह ईस्वी में आगरा को अपनी राजधानी बनाया था। तो ध्यान रखना है आप लोगों ने कि पंद्रह सौ चार ईस्वी में सिकंदर लोदी ने आगरा शहर की स्थापना की थी और पंद्रह सौ छह ईस्वी में उन्होंने अपनी राजधानी आगरा को बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? इसका आंसर है इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में। तो पानीपत का प्रथम युद्ध इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में हुआ था। यह युद्ध इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में हुआ था और इस युद्ध में इब्राहिम लोदी को बाबर ने हरा दिया था और इब्राहिम लोदी को मार दिया था। तो ध्यान रखना है आप लोगों ने, पानीपत का प्रथम युद्ध इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में हुआ था। यह युद्ध इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में हुआ था और इस युद्ध में इब्राहिम लोदी हार गया था और उसकी हत्या बाबर ने कर दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस लड़ाई से दिल्ली में मुगल शासन की नींव पड़ी थी? इसका आंसर है पानीपत का प्रथम युद्ध। तो पानीपत के प्रथम युद्ध के बाद में दिल्ली में मुगल शासक की नींव पड़ी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिकंदर लोदी की मृत्यु के बाद आगरा के सिंहासन पर कौन बैठा था? इसका आंसर है इब्राहिम लोदी। तो सिकंदर लोदी की मृत्यु के बाद आगरा के सिंहासन पर इब्राहिम लोदी बैठा था। इब्राहिम लोदी सिकंदर लोदी का पुत्र था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोदी वंश का सर्वाधिक सफल शासक कौन था?
इसका आंसर है सिकंदर लोदी। तो लोदी वंश का सर्वाधिक सफल शासक किसे माना जाता है? सिकंदर लोदी को माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गजे सिकंदरी का उपयोग किस काम में होता था? इसका आंसर है भूमि मापने के काम में। तो गजे सिकंदरी का उपयोग भूमि मापने के काम में होता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इब्राहिम लोदी के पिता का क्या नाम था? इसका आंसर है सिकंदर लोदी। तो इब्राहिम लोदी के पिता कौन थे? सिकंदर लोदी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोदी वंश का अंतिम शासक कौन था? इसका आंसर है इब्राहिम लोदी। तो लोदी वंश का अंतिम शासक कौन था? इब्राहिम लोदी था, जिसे बाबर ने पानीपत के प्रथम युद्ध में हरा के दिल्ली में मुगल वंश की स्थापना की थी। तो दोस्तों ये थे Saiyad Vansh और लोदी वंश से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज। तो कैसा लगा आपको हमारा आज का ये वीडियो, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए और अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी वीडियो यहाँ पे लाते रहेंगे। धन्यवाद।